सामने की तरफ यह शाट केला है और इस बार स्क्वाइर का छे रनों के लिए गुप सूरा टाइमिंग इस प्रीट बॉल पर से पटका है उपर खड़ी हो गई है पर यह प्रीट डिलिवरी है तीसरा ओवर पहला किन और क्लीन बो तीसरा यकिन शियम बारदवाच लक्सम के बाहर यकिन आखरी गेंद यह तीसरे ओवर का और क्रीब बोल डंडा बार पर फेर बैट घुमाया है मिडाउफ के खिलाडी को टपा दिया है और यह चार रन में तीसरा गेंद शॉट बॉल सामने मारा उसे काफिट इस वार उपर सामेड विकेट की तरफ मारा है क्या क्या चोंगी जी नहीं वहां क्या चूट गया है और दोनों के बिटर लेवन को मिल जाता तो और फ्रेशर बना सकती थी और दबाब बना सकती थी टीम पर बड़ा और इस बार मिड़ विकेट की तरफ उठा के मारा है वन बाउंस पाउंडरी इक बार फिर लेक्सम के बाहर बॉल वाह पर विकेट कीपर का हाथ लगा रन बज गई है दो इस बार पुल किया है हवा में बूल है फिल्टर नीचे और विकेट समय लेंगे सेट होने के लिए और पी चोहान शॉट हवा में क्या ये कैच होगी बहुत लगा एक और फुल टॉस के इन सामने मारा है चार रन मिल जाएंगे कि लिए के चोहान अपना दूसरा ओवर लालते हुए और पहली गेंद पर उनका स्वागत किया कि एक और खूब सुल अच्छार एक और बाउंडर दूसरा गेंद अभिनाश ट्राइक पे अब कि पैल अगेंद गेर में ओवर का एंड चेंज हुआ है और पहले ही गेंद काफी तेज गती से बोले करी हैं कमल नागर ने और सूरज का खड़े रहना पूरे बीस ओवर बहुत ज़रूरी और इस बार क्लीन अमेश शोहान अपना तीसरा ओवर लेके त्यार और वहीं फाइटर एलेवन की टीम जल्द से जल्द आल ओट करने का प्रियास करेगी अब बड़ा शॉट और ये बाउंडरी अब बड़ा शॉट हवा में फिल्डर बोल के नीचे और वहां पर कैच चुके यहां संकट में है टीम एक बार फिर बड़ा शॉट क्या इस बार कैच होगी जी हां इस बार कैच अगला गेंद इन विकेट निकाल चुके हैं कि पहला ही कि इन दिशा निकालना और इसके वाद हिट करना और वहां पर कीपर जो कि फाइटिंग टॉटल जरूर होगा इस मैच में बार फिर कट करने का प्रिश्च क्लीन बॉल्ड आखरी बल्ले बाज आए और कुर्णा क्वर्णा क्वर्णा क्यों । झाल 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 ताङल तीसरा गेंड सूरज का और इस बार पहुत तेज़ वहाँ पर स्लेश किया लग करेंगे पर इस बार भी सेम शॉट पर इस बार बल्ले का किनारा लगा और डीके जुआन के बीच एल तीन गेन बीट हुई थी अगली पर चोका लगा है और इस गेन पर रंडा बाहर और दूसरी सफलता इस बार कट किया है गैप में शॉर्ट कूप सूर्ट टाइमिंग चार रन मिल जाएंगे हैं अच्छा शॉर्ट कवर्स की तरफ बहुत ही साधा अगरे इंदिये साथ में उबर का बहुत ही तेज अपील वहां कट किया और वहां निकल गई है पीछे थार्ट मैंट के फिल्डर के पास चार रन मिल जाएंगे आशी और इस बाद पहली गेंट पर बड़ा शॉर्ट छे रनों के लिए स्वागत किया है उनका इस अब पर फिर बल्ला गुमाया है और यह निकल गई है थाट मैंट के उपर से चार रन और यह एंड चेंज हुआ है पर नतीजे में कोई चेंज नहीं आया है अब भी वही नतीजा पाउंडरी मिलती हुए पहले ही गेंट पर एक बाद फेर से निशाहिन गेंट पर बड़ा शॉर्ट सामने की तरफ फ्लैट गई है यह बाए इस बार स्वीप कर दिया है और इस बार विकेट गिर चुकी है पिछली गेंट पर अगर दोड़ान ले ले लेते तो मैच भी खतम हो जाता और पचास भी हो जाते और इस बार इस चुहान